बोले हेलो एवरीवन, तो आज जो है हम लोग लॉजिकल रीजनिंग का जो है तीसरा चैप्टर देख रहे हैं। लगभग जो है 6 से 7 टॉपिक है लॉजिकल रीजनिंग में। तो आज जो है हम लोग इस कड़ी में जो है तीसरे चैप्टर पे पहुंच चुके हैं और इसको भी हम लोग पूरा खत्म करेंगे, ठीक है। तो आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है स्टेटमेंट एंड आर्गुमेंट। स्टेटमेंट का तो आपको पता ही होगा, हिंदी होता है कथन, ठीक है, हिंदी क्या होता है कथन। और तर्क जो है, आर्गुमेंट का मतलब क्या होता है, तर्क होता है। कैसे हम लोग जो मतलब कहीं पे आर्गुमेंट करने लगते हैं किसी से, जब हम सही रहते हैं तो नहीं हम सही हैं, बिल्कुल हम सही हैं, आप गलत हो, तो उस टाइम जो हम लोग आर्गुमेंट करते हैं, ये आप आर्गुमेंट समझते हैं कि क्या होता है बहुत अच्छे से, ठीक है। तो एक स्टेटमेंट होता है और एक आर्गुमेंट होता है, बस। तो स्टेटमेंट क्या होता है, कथन, और आर्गुमेंट जो है, जो हम लोग आर्गुमेंट करते हैं नॉर्मल तरीके से, झगड़ा भी कभी कभी आर्गुमेंट के चक्कर में क्या होता है कि झगड़ा भी हो जाता है, होता है कि नहीं, ऐसा होता है ना हम लोगों के साथ। तो आज जो है हम वही टॉपिक आपको पढ़ाने वाले हैं। तो सबसे पहले कि स्टेटमेंट क्या होता है, आर्गुमेंट क्या होता है, उसके बारे में हम लोग बात कर लें। वैलिड आर्गुमेंट क्या होता है और इनवैलिड आर्गुमेंट क्या होता है, ये सब चीज के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो यहां जो है आर्गुमेंट यानी कि तर्क, जिसे हम लोग बोलते हैं हिंदी में, टेकिंग अबाउट सम थिंग्स और showing about some things which has a valid action, reasonable और लॉजिकली टू बी राइट, ठीक है। तो किसी चीज के बारे में बात करना या किसी ऐसी चीज के बारे में दिखाना जिसके लिए उचित कार्रवाई हो या तार्किक रूप से सही हो। बात को समझ में आई बात? तो यहां पे इस बात को समझिए कि ये एक्चुअली कहना क्या चाह रहा है। तो हम जनरली बात बता रहा हूं आपको कि तर्क का मतलब क्या होता है कि हम लोग किसी से तर्क करते हैं तो वो सत्य है कि नहीं है, उसी पे हम लोग बात करेंगे। अगर कोई हम आर्गुमेंट इनवैलिड दे रहे हैं, कुछ भी अपोजिट दे रहे हैं, तो वो जो है हमारा आर्गुमेंट सही नहीं होगा। तो जो स्टेटमेंट होगा उसी के हिसाब से आर्गुमेंट होना चाहिए और उसके फेवर में बात हो रहा हो तो वो सही, अदरवाइज जो है आर्गुमेंट हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ स्टेटमेंट की बात करें, टाइप्स ऑफ स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो साधारण स्टेट आर्गुमेंट होता है जो जिसको हम जनरल आर्गुमेंट बोलते हैं, पॉलिटिकल से रिलेटेड आर्गुमेंट, राजनीतिक, कि हम राजनीति का बात जो है कि अब मान लो कि पॉलिटिशियन लोग होते हैं, वो आर्गुमेंट कैसे देते हैं, राजनीतिक वाला आर्गुमेंट देते हैं, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमिक्स की बात करें, आर्थिक, सोशल, कल्चर, सामाजिक संस्कृति की बात करें, तो ये सब चीज जो है ना आर्गुमेंट में गिनती आता है, ठीक है। इस बात का आप लोग ख्याल करिएगा। तो चले आगे बढ़े, आगे बढ़े, तो यहां चलो आगे बढ़ते हैं।
अब चलते देखिए, आर्गुमेंट जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं। आर्गुमेंट जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं। अब क्या क्या होता है आर्गुमेंट? एक होता है स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट, एक होता है वीक आर्गुमेंट। यानी कि स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट का मतलब मजबूत तर्क और वीक आर्गुमेंट का मतलब कमजोर तर्क, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट में जो है यहाँ पे मजबूत तर्क की बात करें तो स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट क्या होता है, आप समझ सकते हो कि किसी के साथ अगर एकदम आप सही हैं, स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट, मेरा बात तो एकदम सही होगा ही, तो वही होता है स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट। अब वीक आर्गुमेंट का मतलब कुछ भी बोले जा रहे हैं आप, तो कुछ मतलब है ही नहीं, प्रूफ ही नहीं है इसका, ये सब चीज का, तो वो होता है हमारा वीक आर्गुमेंट, ठीक है। तो इस चीज को समझना। तो यहां क्या लिखा है इसका definition, strong argument are those argument which are directly related to the statement and satisfy the logic condition, valid, strong, true and talk about strength. तो क्या क्या कह रहा है, बातों को समझिए। कह रहा है कि मजबूत तर्क वे तर्क हैं जो सीधे संबंधित है कथन और तर्क स्थिति को संतुष्ट, मान्य, मजबूत सत्य और ताकत के बारे में। तो यहां पे ये सीधा सा बात कह रहा है कि स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट वो होता है जो स्टेटमेंट के हिसाब से पूरा परफेक्ट मैच कर रहा हो, सत्य हो, तार्किक हो, लॉजिकली जो है वो सही हो, सेटिस्फाई कर रहा हो और स्ट्रेंथ हो उसमें, ठीक है, मजबूती हो, ये नहीं कि ढीला ढाला हो ऐसा। तो यहां पे ये भी हो गया हमारा। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब features of strong argument, features of strong argument यानी कि आर्गुमेंट के जो हैं, अब देखना अब मैं क्या बोलने वाला हूं। तो अब जो होता है फीचर ऑफ स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट में क्या होता है, मजबूत तर्कों की विशेषताएं के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। एक्सपीरियंस ट्रूथ, जो लोग देखिए अपने एक्सपीरियंस के आधार पे बोलते हैं ना, तो वो सही माना जाता है कि हाँ ये सत्य हो सकता है। तो क्या लिखा है, if any argument is based on experience that then in it will be accepted as a strong argument, ठीक है। तो यहां पे ये कहा जा रहा है कि अगर आप कोई एक्सपीरियंस के आधार पे आपको बता रहा है तो ये बिल्कुल सत्य हो सकता है, ठीक है। तो इस चीज को समझिएगा, if any argument is based on experience that will be accepted as strong argument. कोई आदमी जो है एक्सपीरियंस के तो आधार पे बता रहा है कि हाँ ये बात जो हम बोल रहे हैं ना तुमको, इस बात को समझ लो, ठीक है, अदरवाइज जो है तुमको ही नुकसान होगा। ऐसे करके कोई बोलता है ना कि मेरा एक्सपीरियंस कह रहा है, मेरा ये कह रहा है, मेरा वो कह रहा है, ऐसे करके। अजय देवगन का एक मूवी देखे थे, जान मूवी था ना शायद, उसमें कैसे वो बोलता है कि मेरा एक्सपीरियंस इतने दिन का खाना बनाने का है, मैं भिंडी का भुजिया, भिंडी का बनवाया था क्या, आटा सनवाया गया था, तो याद है कि नहीं, अजय देवगन का मूवी, और वो जो आर्मी कैंटीन रहता है, ठीक है। तो वही है जो एक्सपीरियंस के आधार पर जो लोग बोलते हैं। तो एनालाइज ट्रूथ, अब किसी को मान लो खाना बनाने का एक्सपीरियंस बहुत अच्छे से, अब वो अगर एक्सपीरियंस के आधार पर बोल रहा है कि मैं बहुत अच्छा रोटी बनाता हूँ, तो बिल्कुल बात सही है, मैं बहुत अच्छा सब्जी बनाता हूँ, बिल्कुल सही है। अब नया कोई आए, मैं एकदम ऐसा बनाता हूँ कि मतलब सामने वाला चाटते रह जाता है एकदम, सब्जी या दाल चावल जो भी, ठीक है। तो फिर जो है, और सामने वाले को अगर पता है कि ये इसको खाना कुछ नहीं बनाने आता, बस फेंक रहा है ये, तो फिर वो मजबूत नहीं हुआ ना, वो वीक हो गया, ठीक है। तो इसी बात को हम आपको समझा रहे हैं। अब एनालाइज ट्रूथ क्या होता है? Decision taking by government, supreme court, United Nation, constitutional body और एनी अदर सुप्रीम अथॉरिटी। तो किसी ऊपर के अधिकारी, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट से हो डिसीजन, कॉन्स्टिट्यूशन से हो, यूनाइटेड नेशन से हो, सुप्रीम अथॉरिटी से हो, तो वो जो है, वो जो ट्रूथ होगा ना उसको सत्य माना जाएगा और वो आर्गुमेंट को सत्य माना जाएगा, स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट में वो गिनती आता है, ठीक है। अब तीसरा यूनिवर्सल ट्रूथ। यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब क्या होता है समझना। Deepika ji good noon sir. तो यहां पे जो है यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब क्या होता है? Scientifically established, universally accepted and can not be denied. तो यहां पे कह रहा है कि यूनिवर्सल ट्रूथ मतलब सूर्य जो है वो पूर्व में उगता है, सबको पता है। अब तुम उस पर आर्गुमेंट करोगे कि नहीं पश्चिम में उगता है, तो वो गलत होगा, वो वीक आर्गुमेंट होगा। स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट क्या होगा कि सूर्य जो है पूर्व में उगता है, तो बिल्कुल वो सही है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, ठीक है। तो यहां पे वही लिखा है साइंटिफिकली एस्टेब्लिश्ड, साइंटिफिकली भी सही हो, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड, सब कोई उसको एक्सेप्ट करता हो, can not be denied, तो हम उसे डिनाई नहीं कर सकते, वो आर्गुमेंट जो है बिल्कुल सत्य माना जाएगा, ठीक है। अब यहां पे देखो तीसरा नंबर, वन वे, एक तरीका। अब कोई बोलता है ना, अब देखो यहां पे वन वे लिखा है, एक तरीका, एक तरीका ये भी हो सकता है बिल्कुल। अगर आप किसी क्वेश्चन को बनाते हो, किसी क्वेश्चन को बनाते हो, मैथमेटिक्स का क्वेश्चन हो या कुछ भी, तो आप कैसे बोलते हो कि वन वे, ये भी एक तरीका है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, तो बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि मैथ के बहुत सारे क्वेश्चन को जो है हम 2-3 मेथड से बना सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे चैप्टर में, हर जगह तो नहीं, कहीं कहीं पे एक ही लॉजिक लगता है, मगर बहुत जगह क्वेश्चन पे जो है हम दो तरीका तीन तरीका से भी बना सकते हैं। तो उस केस में क्या होता है कि this is the one way, ये भी एक तरीका है, तो वो जो है आर्गुमेंट सही होता है। अब कोई कहेगा ओनली वे, तो ओनली वे का मतलब एक ही तरीका है बस, इसके अलावा नहीं बनेगा, तो वो आर्गुमेंट गलती में माना जाएगा, वीक आर्गुमेंट माना जाएगा, समझ गए। तो यहां पे वन वे रहेगा तो समझ लीजिए स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट, ओनली वे रहेगा तो वीक आर्गुमेंट, समझ गए। तो यही है इसका फीचर्स ऑफ स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट। अब मैं आगे चलूं मैं। अब देखो यहां पे जो है वीक आर्गुमेंट है। अब वीक आर्गुमेंट क्या होता है समझना।
वीक आर्गुमेंट क्या होता है समझना। Weak argument are those argument which are indirectly related to a statement and not satisfy the logic condition, invalid, weak, false। देखिए अब जो है स्टेटमेंट के हिसाब से बिल्कुल okay okay well done Deepika. चलिए तो यहां पे सुनना मेरी बातों को अच्छे से सब लोग, तो जैसे कि मैं बता रहा हूं सुनिएगा। वीक आर्गुमेंट का मतलब क्या होता है कि स्टेटमेंट आपका दिया रहेगा और आर्गुमेंट जो दिया रहेगा वो वीक हो। स्टेटमेंट कुछ और कह रहा है और आर्गुमेंट कुछ और ही हो रहा है। हम बात कर रहे हैं इंडिया पाकिस्तान का मैच और कोई आर्गुमेंट दे रहा है इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, तो बिल्कुल उसको अमान्य यानी कि गलती माना जाएगा। तो आपका जो है स्टेटमेंट के मुताबिक जो है आर्गुमेंट सही होना चाहिए, तब जो है वो वैलिड माना जाएगा। समझ गए बात? तो सेटिस्फाई नहीं होना चाहिए। अगर जो स्टेटमेंट के अनुसार जो है अगर सेटिस्फाई नहीं होगा तो वो जो है गलत माना जाएगा, वो वीक आर्गुमेंट में गिनती आता है। अब यहां पे आगे बढ़ूं मैं, फीचर्स ऑफ वीक आर्गुमेंट का बात करूं तो कमजोर तर्कों की विशेषताएं क्या होता है। कमजोर तर्कों की विशेषताएं जैसे कि हम लोग ऊपर पढ़े थे कि features of strong argument, in the same way हम यहां पे इसको पढ़ेंगे फीचर्स ऑफ वीक आर्गुमेंट, ठीक है। तो ओपिनियन बेस्ड के आधार पे जो होता है वो फॉल्स स्टेटमेंट वीक आर्गुमेंट होता है कि personal suggestion, personal opinion, that kind of argument can not be accept. देखिए ओपिनियन बेस में क्या होता है कि अगर मान लो कोई ओपिनियन देता है चार पांच लोग मिलके तो वो गलती हो सकता है। ओपिनियन बेस्ड बोलता है कि मेरा ओपिनियन ये है कि जैसे कि इलेक्शन का रिजल्ट हो गया, एग्जिट पोल जैसे आता है, या फिर बोल दें ओपिनियन पोल होता है कुछ या कुछ भी, तो वो गलत भी होता है, वो सही भी होता है। तो हम ना उसे इस टॉपिक में जो है उसको हम वीक आर्गुमेंट में गिनती करते हैं, ठीक है। ये बातों को समझना और कुछ नहीं है, इजी इजी चीज है सब कुछ। क्वेश्चन जब करेंगे तो आपको समझ में आएगा। अब देखो एमबीएसएस का मतलब क्या होता है कि एमजीसीएस का मतलब क्या होता है, सुनना मेरी बातों को अच्छे से, ठीक है। तो एमबीजीएस का मतलब क्या होता है, the argument which creates confusion and taking as a weak argument. देखिए जो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा हो, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन, सोल्यूशन का पता नहीं, तो थ्री इडियट्स का गाना सुने हो ना, ये कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन, सोल्यूशन का पता नहीं, तो वही बात है कि अगर तुमको आर्गुमेंट दे रहे हो पूरा कंफ्यूजन के साथ दे रहे हो, तो मतलब समझ रहे हो बात, बिल्कुल वो अमान्य यानी कि वीक आर्गुमेंट में वो गिनती आएगा। अब आगे देखिए यहां पे क्या है, superfluous that can be never, फालतू जिसे कभी स्वीकार नहीं किया जा सकता, फालतू जो आर्गुमेंट होगा उसे भी स्वीकार नहीं किया जाएगा। एडवाइस सलाह बिल्कुल गलत। उसके बाद अंधविश्वासी तो बिल्कुल गलत होगा, अंध कि अरे हम देखते थे ऐसे वैसे होता था, अंधविश्वास जिसको मान लो रहता है, तो हम ना उसको अभी और उस आर्गुमेंट को जो है हम लोग उस आर्गुमेंट को हम लोग क्या करेंगे, वीक आर्गुमेंट में गिनती करेंगे, ठीक है, समझ रहे हो। और कंपैरिजन, तुलना, तुलना की इसका इसका हो रहा हो दो देश के बीच में, उसको भी अब दो देश के बाद में तुलना हो रहा है तो बिल्कुल उसको हम वीक आर्गुमेंट में गिनती करेंगे। तो देखिए ये सब जो है एक तरीके से पॉइंट है कि कोई सलाह दे रहा हो आर्गुमेंट में, कोई तुलना कर रहा हो, कोई अंधविश्वासी वाला बात कर रहा हो, सुपरफेलस हो, उसके बाद एम्बिशियस हो, तो ये सब ना अगर स्टेटमेंट आर्गुमेंट मैच कर रहा हो तो समझ लेना कि ये कुछ ना कुछ गलती हो रहा है, ठीक है। ट्रिक क्या है, अब देखो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्रिक क्या है हम देखते हैं। तो we have to choose the strong argument which satisfy the statement. हमें ना स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट खोजना है, हमें स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट खोजना है किसी भी हालत में जो सही हो। आपको मजबूत तर्क चुनना होगा जो कथन को संतुष्ट करता हो। तो ट्रिक बस यही याद रखना कि जो हमारा स्टेटमेंट है उसी के हिसाब से आर्गुमेंट जो है बिल्कुल सत्य होना चाहिए, अदरवाइज गलत हो जाएगा, ठीक है। अब यहां आगे बढ़ो, चलो आगे बढ़ो। अब देखो, अब ना मैं एक चीज याद दिला दे रहा हूं, सुनना मेरी बातों को, कि आपके एग्जाम में ना, एग्जाम में यहां पे जब मैं क्वेश्चन करवाऊंगा ना तो चार ही स्टेटमेंट बनते हैं, ठीक है। चार स्टेटमेंट नहीं, चार ऑप्शन बनते हैं। तो ये ऑप्शन जो है बहुत ज्यादा जगह छेकता है जब मैं क्वेश्चन करता हूं, तो ये ऑप्शन को ना आपको याद करना है, ठीक है। जब हम लोग क्वेश्चन करेंगे ना तो उस टाइम तो ये कुछ नहीं है, बस समझना क्या है, if only argument first is strong, मतलब पहला ऑप्शन ये है कि फर्स्ट स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट होना चाहिए, मतलब पहला ऑप्शन, ठीक है। Second, if only argument two is strong, यानी दो होना चाहिए स्ट्रॉन्ग। सी ऑप्शन क्या है कि both first and second argument, और थर्ड क्या है, if neither first nor second is strong, तो दोनों में से कोई भी स्ट्रॉन्ग नहीं, एक जो है बोथ सही यानी दोनों स्ट्रॉन्ग, एक फर्स्ट स्ट्रॉन्ग, दूसरा सेकेंड स्ट्रॉन्ग, तीसरा दोनों स्ट्रॉन्ग, और चौथा डी ऑप्शन कोई भी स्ट्रॉन्ग नहीं। तो इसको ना आपको दिमाग में रखना है। और अभी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो कौन सा ऑप्शन हमारा ए होगा सही कि बी होगा कि सी होगा कि डी होगा, आपको जवाब देना है, ठीक है। तो इस बात को समझिए, समझ गए ना। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 पे चलते हैं। देखो जगह ये काफी छेकता था इसलिए मैं ऑप्शन को अलग रखा हूं, ऑप्शन का जगह नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये देखो इस क्वेश्चन को जवाब दो तो क्या होगा, चलिए अब बताइए इस क्वेश्चन का, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये सब जानकारी जो है हम लोग को रहना चाहिए। अब देखिए चलिए बताते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन ये है हमारा कि सब लोग जवाब देना, ठीक है। तो should sex determination test during pregnancy be completely banned, क्या गर्भ अवस्था के दौरान लिंग निर्धारण परीक्षण पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया जाना चाहिए? तो कैसे प्रेगनेंसी में जो है हम चेक करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना, इस टाइप का क्वेश्चन से आपको नॉलेज भी मिलेगा और अच्छा क्वेश्चन जो है हमने सिलेक्ट किया है, ठीक है। तो मेरा नंबर 1 क्वेश्चन ये है कि should sex determination test during pregnancy be completely banned. तो क्या जो है हम लोग जो है ये मतलब गर्भावस्था के दौरान जो है कोई प्रेग्नेंट रहती है औरत महिलाएं, तो हम ये चेकअप करवाते हैं कि लड़का है कि लड़की है, ये गलत है, ऐसा कह रहा है कि पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया जाना चाहिए, मान लो ऐसा है हमारा स्टेटमेंट। अब समझना क्वेश्चन, आर्गुमेंट क्या है कि आर्गुमेंट सत्य होना चाहिए। Yes, this leads to indiscriminate female foeticide and eventually will lead to social imbalance. हाँ, इससे मादा भ्रूण की अविवेकपूर्ण हत्या होती है और अंततः यह सामाजिक असंतुलन की ओर ले जाता है। बिल्कुल, इसमें क्या होता है कि लड़की जो, अभी हमको यह समझ में नहीं आता है कि लड़की को मार दिया जाता है और लड़का को जिंदा रखा जाता है। अरे ऐसा क्या है भाई, लड़का लड़की एक समान, ठीक है। जो लोग इसको जो है अंतर समझते हैं उनसे बड़ा जो है, मतलब मैं कहूँ तो उनसे बड़ा जो है घटिया आदमी कोई नहीं हो सकता इस देश में, ठीक है। कि जो लोग ये सोचते हैं कि लड़की है तो इसको मार दो और लड़का है तो रखो, ये सोच को मतलब चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। मगर यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन पे हैं, तो स्टेटमेंट आर्गुमेंट कह रहा है कि हाँ इससे बिल्कुल बैन होना चाहिए और ये जो फीमेल और मेल का जो बैलेंसिंग होता है वो इम्बैलेंस हो जाता है, इसलिए इसे जो है बंद करना चाहिए। तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है, ये बिल्कुल क्या है, सही है। दीपिका कुमारी जवाब देना आप, ठीक है। No people have right to know about their unborn child, नहीं लोगों को उनके अनजन्मे बच्चों के बारे में जानने की अधिकार है। अब बताइए कि ये सेकेंड आर्गुमेंट कह रहा है कि नो, बैन नहीं होना चाहिए क्योंकि लोगों को अधिकार है कि जो बच्चा जन्म नहीं लिया है वो लड़का है कि लड़की है उसे पहले जानने दो। तो ये क्या <laughs> फिर स्टेटमेंट को ये अपोज कर रहा है, इस स्टेटमेंट को ये जस्ट रिवर्स अपोज कर रहा है, और जहां अपोजिशन हो तो क्या बोला था मैं, वो आर्गुमेंट क्या होता है, गलत होता है। तो ये आर्गुमेंट जो है गलत है, ये आर्गुमेंट क्या है, गलत है, ये आर्गुमेंट क्या है, गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा sir, statement argument first is strong. तो ए स्ट्रॉन्ग, ये जो ए है ना वो बिल्कुल आर्गुमेंट जो है सही है, समझ गए। तो ए आर्गुमेंट क्या है, ये सही है। दीपिका जी समझ गए आप, बताना।
अच्छे से समझ गए? अरे सब लोग जवाब दो ना। तो यहाँ पे हाँ, इससे मादा भ्रूण की अविवेकपूर्ण हत्या होती है, यानी कि फीमेल को, और अंधता या सामाजिक असंतुलन की ओर ले जाता है, ठीक है। और यहाँ सेकेंड क्या है, no people have a right to know about their unborn child, नहीं लोगों को उनके अजन्मे बच्चों के बारे में जानने का अधिकार है, ठीक है। तो ए हो जाएगा। आप लोग के दिमाग में ना ऑप्शन रहना जरूरी, याद है कि चार ऑप्शन बताया था, वो आपको याद रहना आवश्यक है। पहला था argument A is strong, first argument first is strong, B option था argument second is strong, third था both first and second is strong, और डी था नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड, ठीक है। तो समझना, तो ये तो पहला एकदम बिल्कुल सही है, करेक्ट है सर, ठीक है। अब चलो दूसरा पे आओ। देखो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। अब दूसरा क्वेश्चन देखो क्या है, should the persons below the age of 18 year be allowed to join arm force। लिखा है क्वेश्चन कि क्या 18 वर्ष से कम उम्र के लोगों को सेना में भर्ती करना चाहिए। लिखा है मेरा स्टेटमेंट कि क्या सेना में 18 वर्ष से नीचे के लोगों को जो है आर्मी में भर्ती करना चाहिए। यह है मेरा स्टेटमेंट। इस बात को समझना कि आर्गुमेंट क्या कह रहा है। No persons below the age of 18 do not have physical and mental maturity to shoulder such burden, ठीक है। तो नहीं, 18 वर्ष से कम उम्र के लोग उस तरह का भार उठाने के लिए मानसिक एवं शारीरिक रूप से तैयार नहीं रहते हैं। ये हो गया। सेकेंड कह रहा है yes this will help the country to develop such arm forces which will serve the country for a longer time. हाँ, यह ऐसे सैनिकों को तैयार करने में मदद करेगा जो लंबे समय तक देश की सेवा करेंगे। आपको क्या लग रहा है इसका ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, बताओ। तो 18 वर्ष से पहले तो सबसे पहले तो कोई नौकरी में जो है जाता नहीं है, करेक्ट। तो ये तो बिल्कुल सही है कि no persons below the age of 18 do not have physical and mental maturity to shoulder such. अरे भाई, यहाँ पे 18 वर्ष में तो लोगों को जो है वोटर आईडी कार्ड देता है कि अब तुम जो जिम्मेदार नागरिक हो गए हो, हैं? यहाँ सीधा आर्मी में डाल देगा। बताओ, सोचो, 18 वर्ष में तो जिम्मेवारी का हमको एक जो है वोटर आईडी कार्ड बनता है, तो हमें ये बताया जाता है कि अब जो है आप वोट गिरा सकते हो, आपको जो है आप जिम्मेवार आदमी हैं, आप सरकार को चुन सकते हो, आप जो है आप समझदार हो, ठीक है। और यहाँ पे आर्मी में सीधा 18 वर्ष से पहले तो बिल्कुल उनका मेंटल एंड फिजिकल जो होता है वो भी कमजोर रहता है 18 वर्ष से पहले, ठीक है। तो ये जो है हमारा सही है और सेकंड जो है गलत है। भाई 18 वर्ष के बाद करो ना, 18 वर्ष के बाद करो, लॉन्ग वो भी उनका भी 20 वर्ष करो, 21 वर्ष करो, ठीक है। तो इसका भी ऑप्शन ए होगा, यानी कि फर्स्ट आर्गुमेंट is strong, ठीक है, यानी ए ऑप्शन, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ूं मैं, तीसरा पे चलूं।
अब तीसरा देखिए, तीसरा क्या है कि should there be legislation to ensure that children provide maintenance to their ageing parents. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। क्या यह सुनिश्चित करने की कानून होना चाहिए कि बच्चे बूढ़े माता पिता को गुजारा भत्ता दे? ये लिखा हुआ है कि या ये सुनिश्चित करना चाहिए, कानून होना चाहिए। जैसे कि विधवा आश्रम बोलते हैं, वृद्धा आश्रम में जो है छोड़ देते हैं अपने माता पिता को लोग, ठीक है, कि ये तो धरती का बोझ है। वो खुद नहीं जानता है कि तुम्हारा बोझ जो है ना वो कोई भी माँ और बाप जो है उठाता है, उस बोझ के तले जो है ना तुम जन्मे हो और इतने बड़े ओहदे पे हो, चाहे इतने बड़े कुर्सी पे हो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे माता और पिताजी इतने कष्ट किए हैं तब जो है तुम इतने आगे हो, और तुम क्या करते हो बुढ़ारी में माता पिता को छोड़ के आ जाते हो, ठीक है, वृद्धाश्रम में। तो ये सब गलत है, ठीक है। तो ये हमारा है कि क्या इस पे कानून होना चाहिए कि अगर ऐसा हो, कोई हालात हो तो उसे जो है मतलब क्या बोलते हैं इसको, मेंटेनेंस के लिए there ageing parents, वहां पे उनको जो है कुछ भट्टा देना चाहिए, ऐसा लिखा, गुजारा भट्टा दे, ठीक है, बिल्कुल ये हमारा स्टेटमेंट है। अब जो है हम लोग ना आर्गुमेंट देखते हैं। Yes, the magnitude of the problem of abuse and neglect of aged parents by their immediately family is growing. हाँ, बूढ़े माता पिता के उनके नजदीकी परिवार द्वारा उपेक्षा दुर्व्यवहार की समस्या का परिणाम बढ़ रहा है। तो हाँ, तो बिल्कुल हाँ, मतलब हाँ का मतलब क्या कि बिल्कुल कानून बनना चाहिए, क्योंकि लोग जो है माता पिता को बेसहारा कर देते हैं, छोड़ देते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये जो है हमारा सही है। No, the cost of implementing this legislation will be too much. नहीं, इस कानून को प्रक्रियान्वयन करने की लागत बहुत अधिक होगी। अरे भाई क्यों लागू होगा बताओ, आप ही बताओ कि क्या ये कानून बनेगा, क्या ये कानून बनेगा, क्या ये कानून बनेगा तो इससे क्या कानून बनने में पैसा लगता है? बिल्कुल गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ठीक है, ए हो जाएगा बिल्कुल। Deepika you absolutely right. चलिए तो क्वेश्चन नंबर 3 के बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं। देखो बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है ना, मैं जो भी क्वेश्चन लिया हूं ना एकदम मस्त लिया हूं, ठीक है। अब 4 नंबर क्वेश्चन देखो, 4 नंबर देखो, आपको नीचे वाला तो दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है। चलिए तो should banned baggage on all international flight be permanently banned. क्या सभी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान में हाथ के थैलों पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी जानी चाहिए? हमारा स्टेटमेंट ये है कि जैसे कि हम लोग इंटरनेशनल फ्लाइट, नेशनल फ्लाइट तो छोड़ दीजिए, मतलब डोमेस्टिक फ्लाइट, इंटरनेशनल होता है एक डोमेस्टिक होता है। डोमेस्टिक में हम किसी स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं, इंटरनेशनल में हम विदेश जाते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि क्या इंटरनेशनल फ्लाइट में जो है बैगेज हटा देना चाहिए, हाथ थैला जो होता है नॉर्मल तरीके से, ठीक है, ये हमारा स्टेटमेंट है। तो आर्गुमेंट क्या बोल रहा है, no it causes a lot of inconvenience since items of minimum requirement need to be carried during long falls. ना, हाँ नहीं, इससे बहुत असुविधा होती है क्योंकि लंबी दूरी को उड़ान में न्यूनतम जरूरतों की चीजें ले जानी पड़ती है। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट। अरे भाई यहाँ तो डोमेस्टिक फ्लाइट में लोग हैंड ये ले जाते हैं, हैंड ले जाते हैं, हैंड बैग ले जाते हैं कि कुछ अगर खाने वाने को रहेगा तो मैं खा लूँगा, हैं। यहाँ तो इंटरनेशनल की बात हो रही है, बिल्कुल लिपस्टिक ले जाएंगे हम ऐसे वैसे करके, चलो चश्मा, ग्लव्स, एयरफोन हो गया, चाहे फिर कुछ भी जो है बैग जो हाथ थैला रहता है उसमें आप सामान रखते हो ना कुछ भी, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। अब दूसरा, no it is necessary to ensure security of passengers on board. हाँ, यह यात्रा कर रहे हैं यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए यह आवश्यक है। बिल्कुल गलत है यार, आदमी को परेशानी हो जाएगा इससे, ठीक है, आदमी को परेशानी हो जाएगा, तो इसका आंसर भी ए आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का भी आंसर जो होगा वो 4 का ए होगा, ठीक है, 4 का आंसर क्या होगा, ए होगा, बिल्कुल करेक्ट है कि no it causes a lot of convenience inconvenience since items of minimum requirement need to be carried during long haul flights. नहीं, इससे बहुत असुविधा होती है क्योंकि लंबी दूरी को उड़ानों में न्यूनतम जरूरतों की चीजें ले जानी पड़ती है, ठीक है, समझ गए ना। तो ये चीज को समझिए। अब आप जो है महिलाएं लोग इंटरनेशनल फ्लाइट में ऐसे लिपस्टिक, आईना थोड़ा सा ऐसे करके, उसके बाद और क्या क्या अलता हो गया, ये सब ले जाती है, सजेंगे संवरेंगे, तो ऐसा होता है ना जी। चलिए अब ये 5 नंबर देखो, चलो बताओ, तो 5 नंबर क्वेश्चन का आप लोग जवाब दीजिए। 5 नंबर का, 5 नंबर का आप लोग जवाब दीजिए तो क्या होगा। तो आप लोग 5 का जवाब दो खुद से, ठीक है।
तो 5 नंबर क्वेश्चन पे हम आ गए हैं, ठीक है। कह रहा है कि should computer education be made a compulsory subject at school level by the government. कह रहा है कि स्कूल लेवल पे जो है कंप्यूटर का एजुकेशन जरूरी, मतलब जरूरी कर देना चाहिए गवर्नमेंट को, सरकार को, ठीक है। ये हमारा 5 का जो है स्टेटमेंट है। अब आपको क्या लग रहा है कि इसका आंसर जो होगा वो क्या होना चाहिए, बताइए। तो यहां चलिए देखिए, no it's may be difficult to teach computers in the schools located in rural parts of the country, ठीक है, okay. Yes it is difficult to functions without computer in the era of modernization. तो कौन सा इसमें आपको सही लग रहा है दीपिका, बताना, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो फर्स्ट जो है गलत है और बी जो है ये सेकेंड जो है वो सही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का देखिए, no it's may be difficult to teach computers in the schools located in rural parts of the country. नहीं, देश के ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित विद्यालयों में कंप्यूटर पढ़ाना कठिन हो सकता है। क्यों भाई, क्यों हो सकता है, क्यों हो सकता है? क्या ग्रामीण के बच्चे को अधिकार नहीं है कंप्यूटर पढ़ना? तो ये स्टेटमेंट को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। स्टेटमेंट को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। बिल्कुल भाई, ग्राम के बच्चे भी कंप्यूटर पढ़ना चाहते हैं, तुम कंप्यूटर शिक्षक तो दो, तुम सुविधा तो दो, सब कुछ होगा, गांव के बच्चे भी पढ़ सकते हैं। तो बिल्कुल ये गलत है। और दूसरा क्या है कि yes it is difficult to functions without computer in the era of modernization. Yes बिल्कुल होना चाहिए, गांव के बच्चों को भी पढ़ाना चाहिए, क्योंकि अभी जिस तरीके का जो प्रॉब्लम है इस इरा में, अगर तुम मॉडर्नाइजेशन के साथ जुड़ोगे नहीं, कंप्यूटर का शिक्षा नहीं होगा, तो फिर तुम मतलब एक तरीके से माना जाओगे कि क्या क्या कर लिए तुम जिंदगी में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा ये, और B is the strong argument, यानी second is the strong argument, ये हो गया। अब 5 के बाद हम लोग चलते हैं 6 नंबर पे। 6 नंबर क्वेश्चन ये है हमारा, ठीक है। अब ये जो है हमारा 6 नंबर क्वेश्चन है। 6 नंबर को देखिए, should the oil companies be allowed to fix price of petroleum product depending on market condition. देखिए क्या लिखा है, क्या तेल कंपनियों को पेट्रोलियम उत्पादों का मूल्य बाजार की स्थिति के आधार पर तय करने की अनुमति देनी चाहिए? तो ऐसा लिखा हुआ है कि क्या तेल कंपनियों को पेट्रोलियम उत्पादों का मूल्य बाजार की स्थिति के आधार पर तय करने की अनुमति देनी चाहिए। यह है हमारा स्टेटमेंट कि क्या तेल कंपनियों को पेट्रोलियम उत्पादों का मूल्य बाजार की स्थितियों के आधार पर तय करने की अनुमति देना चाहिए, कि बाजार में क्या मार्केट वैल्यू चल रहा है उसी के हिसाब से हम सप्लाई करेंगे। यह है इसका स्टेटमेंट। अब बताइए, अब आप लोग बताइए कि इसका जो है आंसर क्या होगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताओ। अब जो है यहां पे yes this is the only way to make oil companies in commercially viable. हाँ, यही एकमात्र तरीका है जिससे तेल कंपनियों को वाणिज्यिक रूप में सफल बनाया जा सकता है। अब मैं क्या बोला था आपको कि जहां पे ओनली वे रहे, ओनली वे रहे वीक आर्गुमेंट में गिना जाता है ये। वन वे रहे अगर वन वे तो फिर वो स्ट्रांग आर्गुमेंट में गिना जाता है। तो ये गिना जाएगा किसमें, वीक आर्गुमेंट में। तो ये सब चीज को याद रखना, ठीक है, वीक आर्गुमेंट, और ये जो हो जाएगा वो गलत हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। अब no this will put additional burden on the retailer price of essential emotions commodities and will cause lot of hardship to the masses. नहीं, इससे आम लोगों को बहुत कठिनाई होगी क्योंकि इससे अनुमति से आवश्यक वस्तुओं की खुदरा कीमतों पर अतिरिक्त बोझ आएगा। अब बताइए कि अगर बाजार के हिसाब से मूल्य अगर वो तेल कंपनियां तय करने लगे तो पेट्रोल का दाम तो ऐसे ऐसे करेगा फिर, समझ रहे हो ना, ऐसे ऐसे करेगा। तो गवर्नमेंट जो है वो फिक्स लेती है कहीं ना कहीं से तेल का दाम और वो उसको फिक्स करके रखती है, ठीक है, 110, 192 ऐसे कुछ भी है चलता है। तो यहाँ पे ये जो है ना सही है और इसका आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा, ठीक है। Lipstick is most important sir, बिल्कुल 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 राइट। <laughs> चलिए अब 6 नंबर के बाद हम लोग 7 पे चलते हैं, ठीक है, 6 नंबर के बाद हम लोग 7 नंबर पे चलते हैं। तो 7 नंबर क्वेश्चन क्या है कि should capital punishment be abolished all together India, क्या मृत्युदंड भारत में पूरी तरह से समाप्त कर देना चाहिए? मृत्युदंड जो दिया जाता है, जो भी मतलब ऐसे ऐसे अपराध करते हैं जिनको जो है गवर्नमेंट हो चाहे कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जो है उनको जो है हाई कोर्ट, उनको जो है मृत्युदंड दिया जाता है, ठीक है। तो क्या इसे जो है भारत में बंद करना चाहिए, ये ऐसा है कोई स्टेटमेंट। अब आर्गुमेंट क्या है ये भी हम देखते हैं। आर्गुमेंट क्या है, yes countries belonging to European Union have abolished capital punishment. देखिए हाँ, यूरोपीय संघ के सभी देशों ने मृत्युदंड समाप्त कर दिया। अब यहां पे आ गया यूरोपियन यूनियन। मैं क्या बोला था, जहां कंपैरिजन हो, जहां कंपैरिजन हो कि दूसरे से कंपेयर, तो फिर जो है ना वो वीक आर्गुमेंट में गिनती आता है, ठीक है। यही सब चीज है, इसको समझना कि यस कंट्री, भारत देश का कंपैरिजन जो है वो हो रहा है दूसरे से, वीक आर्गुमेंट क्यों हो रहा है, वीक आर्गुमेंट क्यों है, ये कंपैरिजन हो रहा है, यहां पे कंपेयर हो रहा है भारत का यूरोपियन यूनियन से, इसलिए ये जो है ना गलत है। अब सही क्या है, no this is one way. अब देखो यहां पे वन वे आ गया। वन वे का मतलब क्या होता है जी? स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट। तो ये सब चीज जो मैंने आपको बताया था ना, यही तो है इंपोर्टेंट। तो ये one way to instil fear in the mind of the criminals which will restrain them from committing heinous crimes। नहीं, अपराधी के मन में भय बनाए रखने की एक तरीका है जो उन्हें जघन्य अपराध करने से रोकता है। तो ये जो है बिल्कुल सही है और इस क्वेश्चन का आंसर का जवाब क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। समझ गए? तो कंपैरिजन नहीं होना चाहिए किसी देश का दूसरे देश से। तो सेवेंथ क्वेश्चन का आंसर का जवाब क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगर तुम थ्योरी नहीं देखे हो तो थ्योरी जो है यहां पे मैंने पढ़ाया था, कहां पढ़ाया था देखिए। कंपैरिजन, तुलना जहां पे हो उसे वीक आर्गुमेंट में, एडवाइस जहां हो वीक आर्गुमेंट में, अंधविश्वासी जो हो वीक आर्गुमेंट में, एमबीबीएस हो वीक आर्गुमेंट में। इस तरीके स्ट्रॉन्ग में क्या बोला था मैं? वन वे, एक तरीका 99.99% जो है वो आर्गुमेंट सही माना जाएगा जहां पे वन वे लिखा रहेगा। यूनिवर्सल ट्रूथ रहेगा वो भी 99% सही माना जाएगा। ठीक है, तो हम लोग 7 नंबर क्वेश्चन शायद कर चुके हैं ना। हाँ, अब 8 पे आते हैं। अब जो है हमारा 8 नंबर क्वेश्चन है, चलो देखते हैं। तो should the parents in India in future be forced to opt for only one child as against two or many presents? क्या भविष्य में भारत में वर्तमान के दो या कई बच्चों को जन्म देने की छूट के विरुद्ध केवल एक बच्चे को जन्म देने के लिए बाध्य किया जाना चाहिए? स्टेटमेंट क्या है कि क्या भविष्य में भारत के दो या कई बच्चों को जन्म देने की छूट के विरुद्ध केवल एक बच्चे को जन्म देने के लिए बाध्य किया जाना चाहिए? जनसंख्या को देखते हुए भारत गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है भविष्य में, यानी कि यहां पे हम फ्यूचर का बात कर रहे हैं। <coughs> ठीक है, हम जो है फ्यूचर का बात कर रहे हैं। ठीक है, हम फ्यूचर का बात कर रहे हैं। तो हम फ्यूचर का बात कर रहे हैं कि क्या एक या दो बच्चे के अलावा उसको in India future be forced opt for only one child as against two or many parents. ठीक है, तो अभी जो प्रेजेंट में एक बच्चे या दो बच्चे हो रहे हैं, क्या भविष्य में एक बच्चे पे बाध्य करना चाहिए? तो ये है स्टेटमेंट। आर्गुमेंट क्या है इसके पीछे, आर्गुमेंट क्या लॉजिक है उसको हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो आर्गुमेंट क्या है उसको देखते हैं। Yes, this is the only way to check the, अब देखिए पॉपुलेशन ऑफ इंडिया, हाँ भारत की लगातार बढ़ती जनसंख्या को नियंत्रण करने का यही एकमात्र तरीका है। This is the only way. अब मैं क्या बोला था आपको याद है? हम आपको बोले थे कि जहां ओनली वे आ जाए तो वो होगा वीक आर्गुमेंट, Weak argument, weak argument, ठीक है। तो शुभजीत 7 का आपने ए जवाब दिया है, 7 का जो है आपने ए जवाब दिया है, जो कि बिल्कुल गलत है, अभी मैं बता रहा हूं। तो वीक आर्गुमेंट। अब अरे भाई दूसरा तरीका भी हो सकता है ना, एजुकेट करो उसको, एजुकेट करो कि भाई बच्चा ज्यादा नहीं पढ़ाना है, कि अगर आप बस रोक लगा दो, ऐसा थोड़ी है, ठीक है। अब देखिए दूसरा, no this type of pressure tactics is not adopted by any other country in the world. अब देखिए यहां पे any other in the world, दूसरे कंट्री से comparison, any other country in the world, क्या हुआ यहां पे, क्या हुआ, कंपैरिजन, कंपैरिजन तुलना, कंपैरिजन। तो ये जो है ना वीक आर्गुमेंट में गिनती आता है और इस क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा, यानी नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड, यानी दोनों के दोनों गलती है, समझ गए। तो इसका डी आंसर आएगा। अभी हम ना शुभज्योत का जो है जवाब देते हैं कि 7 का आपने ए जवाब दिया है, यानी कि ए सही है। Yes country belonging to European. देखो यहां पे शुभजीत एक चीज सुनना मेरी बातों को मेरे भाई, कि 7 नंबर जो क्वेश्चन है ना उसमें कंपैरिजन हो रहा है, कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। कंपैरिजन जहां पे हो तो वो गलत माना जाएगा, उसे हम सही नहीं मानेंगे, ठीक है। वो वीक आर्गुमेंट में गिनती आता है। जो मैंने शुरू में थ्योरी पढ़ाया है, अगर आप देखोगे दोबारा जाना, दोबारा इस वीडियो को देखना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है, समझ गए। तो चलिए 7 के बाद चलते हैं हम लोग 8 9 पे। चलिए 9 पे आओ, 9 पे आइए। देखो बस लॉजिकली समझना है, कंपैरिजन हो रहा है, अंधविश्वासी वाला बात हो रहा हो तो बस समझ जाना कि हाँ ये जो है बिल्कुल सही है। अब यहाँ 9th number देखिए, should all the students up the standard 5 be exempted from taking final examination every year? क्या कक्षा 5 तक के सभी विद्यार्थियों को प्रत्येक वर्ष अंतिम परीक्षा में बैठने से छूट दी जानी चाहिए? तो क्या बोल रहा है कि should all student of the standard 5 be exempted from taking, exempted का मतलब क्या होता है कि छूट देना, ठीक है। तो क्या 1 से 5 तक के बच्चों को फाइनल परीक्षा में छूट देना चाहिए? ऐसा है मेरा स्टेटमेंट। इसके पीछे तर्क क्या है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, इसके पीछे आर्गुमेंट क्या है, ये चीज हम देखते हैं, ठीक है। तो 9th number question को हम देखते हैं। Yes this will considerably reduce the burden on the parents. हाँ, इससे अभिभावकों का बोझ पर्याप्त रूप से कम होगा। <laughs> बोझ कम क्या होगा, बच्चा पढ़ेगा ही नहीं। ये जो है देखो, should all the students of the standard 5, ये लॉजिक सही है। लॉजिक मतलब ये आर्गुमेंट गलत है, क्यों कि अरे भाई अगर लड़का 1 से 5 तक उसका बोझ कमेगा तो बाप का कमेगा क्या? बाप पिताजी को, पेरेंट्स को तो पढ़ाना ही रहता है।
हाँ, दीपिका जी कह रहे हैं कि सर ओनली वे और वन वे। देखो ओनली वे और वन वे का मतलब क्या होता है, वन वे का मतलब क्या होता है, वन वे। देखो सुनना, ओ एनी वे, वन वे और ओनली वे, दोनों में आसमान और जमीन का अंतर होता है। अब कैसे? वन वे का मतलब होता है एक तरीका, एक तरीका हो सकता है। ओनली वे का मतलब होता है यही हो, यही तरीका। दोनों में आसमान जमीन का अंतर आ गया। वन वे का मतलब होता है क्या? हाँ बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी इसका, बिल्कुल मिलेगा, मैं आज सब अपलोड करवाता हूं, ठीक है, बिल्कुल मिलेगा। तो वन वे का मतलब क्या होता है, एक तरीका। वैसे मैं थ्योरी में भी ये सब चीज डाल दिया रहता हूं। वन वे का मतलब क्या होता है, एक तरीका। एक तरीका जैसे बोलता है ना कि आप जो है जैसे मैथ का क्वेश्चन बना रहे हो, आप मैथ का अगर क्वेश्चन बना रहे हो तो आप बोलते हो ना कि ये भी एक तरीका है बनाने का, ठीक है, ये भी एक तरीका है। तो वो क्या होता है, स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट में गिनती आता है। क्यों, समझना लॉजिक को। मान लो एक क्वेश्चन का आंसर आपका दोस्त आए और बोले कि ये भी एक तरीका है इस क्वेश्चन को बनाने का, ठीक है, स्ट्रॉन्ग। और आपका दोस्त ये बोले कि this is the only way, जो मैं बोल रहा हूं ना वही करेक्ट है, जो मैं बोलता वही मैं करता। तो ये जो है ओनली वे, जो मैं बोल रहा हूं वही सही है। और कोई दूसरा दोस्त आ जाए बोलेगा तू तो चलो ठीक है मैं दूसरे तरीका से बना दूंगा इस क्वेश्चन को, ऐसे करके। तो वहां पे जो है कंफ्यूजन क्रिएट हुआ। वहां पे कंफ्यूजन की अगर आपका एक दोस्त बोलता है कि सिर्फ यही तरीका है, कोई और दूसरा दोस्त आता है कहता है नहीं इसको और एक तरीके से बना सकते हैं, तो यहां पे दो दो तरीका हो गया। इसलिए जो है ओनली वे जो होता है ना वो गलत मतलब इंटरेक्ट करता है, गलत जो है बताता है। तो यहां पे इस चीज को समझना, ठीक है। तो इसलिए जो है ये गलत हो गया। Yes the teacher should evaluate such students on continuous basis through the year. हाँ, शिक्षकों को ऐसे विद्यार्थियों को वर्ष भर निरंतर मूल्यांकन करना चाहिए। अरे भाई क्यों करना चाहिए? बच्चों को अच्छे से पढ़ाओ ना, बच्चे को जो है अच्छे से पढ़ाओगे तो बच्चे का फ्यूचर बनेगा। अब एग्जाम में आप छूट दे दोगे तो बच्चे पढ़ेंगे ही नहीं, बच्चे जो है पढ़ेंगे ही नहीं, बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। तो इसलिए कुछ भी डिस्काउंट नहीं मिलना चाहिए बच्चे लोगों को, पूरा एकदम अच्छे से पढ़ना चाहिए। कोई इतना प्रेशर नहीं रहता है 1 से 5 तक कि जो है उसको छूट दे दो, ये करो वो करो। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट का आर्गुमेंट जो है वो सही है। अब 9 के बाद 10 पे आओ, 10 पे आओ।
10 number कह रहा है question, should all the surrogate advertisement released by company manufacturing tobacco product be banned? क्या तंबाकू बनाने वाली कंपनियों द्वारा प्रतिनिधित्व प्रचार पर रोक लगाना चाहिए? देखो जैसे अभी जुआ केसरी आ रहा है, अक्षय कुमार को कितना मतलब इसके लिए जो है मतलब नाइन्थ का डी होगा, नाइन्थ का डी होगा सुभजीत, दोनों के दोनों सही ही नहीं है, दोनों के दोनों जो है गलत है, ठीक है। हाँ, शिक्षकों को ऐसे विद्यार्थियों का वर्ष भर निरंतर मूल्यांकन, देखो अगर ऐसे मान लीजिए शिक्षकों को ऐसे विद्यार्थियों का वर्ष भर निरंतर मूल्यांकन करना चाहिए। अरे भाई अगर वर्ष भर वो मूल्यांकन ही करेगा तो फिर बच्चा पढ़ेगा क्या? और अगर ऐसे करेगा तो कहेगा चलो अगले बार से हम भी ऐसे ही करेंगे, नहीं पढ़ेंगे, तो फिर बच्चे में क्या जाएगा, उल्टा संदेश जाएगा कि 5 साल नहीं पढ़ेंगे ना, क्या दिक्कत, अगले साल नहीं पढ़ते हैं, ऐसे वैसे करके। तो ये जो है बच्चे में ना गलत जाएगा, ठीक है, इस बात को समझना, इसलिए दोनों इसका गलत है, ठीक है। अब यहाँ पे 10 नंबर देखो, 10 नंबर हम लोग देख रहे थे, yes this is the only way to prevent the use of tobacco product by people. अब यहाँ पे ओनली वे आ गया, जहां ओनली वे आएगा वो गलत हो जाएगा, जहां पे ओनली वे आएगा गलत हो जाएगा, और वे वीक आर्गुमेंट में गिनती आएगा, ये ना वीक आर्गुमेंट में गिनती आएगा, इस बात को समझना। तो yes this is the only way to prevent the use of tobacco product by people, हाँ यही तरीका है लोगों को तंबाकू प्रयोग से रोकने के लिए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है, ओनली वे आएगा। अरे भाई दूसरे तरीका भी है कि मत खाओ प्रचार। अभी जैसे कि अभी जुआ केसरी हो रहा था, कितना सारे मतलब अजय देवगन, शाहरुख खान जो है, और उसके बाद बात करूं तो अक्षय कुमार भी कूद गया था उसमें पैसा कमाने के लिए, मगर उसका कितना विरोध हुआ था। तो वही चीज है कि ये सब पे, मगर एक्चुअली वो इलायची का ही प्रचार कर रहे थे बाकी, मगर लोगों को लगा ना, तो ये सब जो है यहाँ तरीका, यही एक तरीका है, नहीं भाई और भी तरीका है, आप उसे एजुकेट करो, आप उसे कुछ भी करो, उसको समझाइए, ठीक है। तो 9th का क्या हो गया, अब 10 पे आओ। No, तो these companies spend a lot of money for preparing this advertisement and hence they should not be banned. अब कह रहा है, अब क्या बोल रहा है कि नहीं ये कंपनियां इन प्रचारों को तैयार करने में काफी खर्च करती है, इसलिए इन पर रोक नहीं लगाना चाहिए। अच्छा, रोक तो कभी कभी भी गवर्नमेंट चाहेगी तो उसको रोक लगा सकता है। गवर्नमेंट अगर ठान लेगी तो कि इसको जो है बैंड बजाना है तो बैंड बजा के रहेगी, ठीक है, चाहे विजय माल्या क्यों ना रहे, चाहे कोई भी क्यों ना रहे, गवर्नमेंट अगर सोच लेगा ना इसको रास्ते पे लाना है तो उसको रास्ते पे लेके आएगा। तो एड जो है ये तो ये चुटकियों का खेल है कि बैन करना, तो ठीक है, चाहे तुम्हारा कितना भी खर्चा हुआ हो उससे मतलब नहीं है, ये गलत संदेशा जाता है तो गलत संदेशा जाता है, तो ये गलत है दोनों के दोनों, और ये सही है।
खर्चा डिपेंड नहीं करता है। Should all the surrogate advertisement release by company manufacturing accepted produce the ban, ठीक है। तो ये 10 का आंसर क्या हो जाएगा, 10 नंबर क्वेश्चन का आंसर का जवाब हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है। 10 नंबर क्वेश्चन का जवाब डी हो जाएगा। चलो आप देखो, ये भी अच्छा क्वेश्चन, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। 11, अब 11 नंबर क्वेश्चन क्या है, should all the level crossing on the railway lines in India be close down and flyover और सबवे बी बिल्ट। देखिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है ये लॉजिक कि कह रहा है आपकी सभी लाइन, रेल लाइन जो है, क्रॉसिंग लाइन जो होता है सब में जो है उसको मतलब कि फ्लाई ओवर लगाना चाहिए, सबवे लगाना चाहिए या बिल्ड करना चाहिए, ठीक है। क्लोज डाउन या क्लोज करना चाहिए। क्यों करना चाहिए ये तो आप जानते ही हो कि नुकसान होता है, किसी को जो है कट जाते हैं, ट्रेन फाटक अगर खुला रहता है तो कोई कट जाता है, कुछ भी गलत जो है घटना हो जाता है, आए दिन ऐसा होते रहता है, ठीक है। तो ये है हमारा स्टेटमेंट। इसके पीछे आर्गुमेंट क्या है इसको हम लोग देखते हैं, आर्गुमेंट क्या है उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। Yes this will substantially minimize the number of accidents resulting into death of large number of people. हाँ, इससे ऐसी दुर्घटनाओं की संख्या में काफी कमी आएगी जिनके परिणाम स्वरूप बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु होती है। बिल्कुल ये सही है कि बिल्कुल घेराना चाहिए, क्योंकि इससे जो है बहुत सारे लोग जो मृत्यु आ जाता है, कभी भी जो है वो जी रहा है और अचानक जो है वो मर गया, फैमिली का कितना तकलीफ होता होगा उस सिचुएशन में, इस बात को समझिए। अब चलिए यहाँ देखिए, no the government does not have sufficient fund to construct so many flyover subway. नहीं, इतने सारे ओवरब्रिज सबवे के निर्माण के लिए सरकार के पास पर्याप्त निधि नहीं है। तो ये भी सही है एक तरीके से आप कह सकते हो, क्योंकि सरकार के पास अगर पैसा रहता तो हर जगह हर सुविधा दे देता, ठीक है। सरकार के पास अगर पैसा रहता तो छोटे छोटे जो है ट्रैफिक कंट्रोल या फिर रेलवे क्रॉसिंग जो होता है उसको अच्छे से करे, क्लोज डाउन फ्लाई ओवर बना दे, हर जगह बना देना। मगर गवर्नमेंट जो है कहीं कहीं क्यों करती है, क्योंकि पैसा बचाने के लिए ही तो करती है ना, कहीं कहीं, सब जगह तो नहीं करती। क्यों, कहाँ कहाँ करती है, जहाँ ज़्यादा भीड़ रहता है, जहाँ बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होने का चांस रहता है, तो वहाँ सबवे बना देगा, उसके बाद या तो यहाँ पे ओवरब्रिज बना देगा, ऐसे करके फ्लाईओवर बना देगा, तो ऐसे करके तो बिल्कुल हम कह सकते हैं कि सरकार के पास जो है पैसा उतना नहीं रहता है कि सब जगह बनाए। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा, यानी कि बोथ सही है, पहला और सेकेंड स्टेटमेंट जो है वो दोनों का दोनों सही है, ठीक है, समझ गए। तो इस क्वेश्चन का आंसर का जवाब क्या हो जाएगा, सी, यानी कि both first and second is correct, ठीक है। अब यहाँ पे दीपिका ने 9 का डी जवाब दिया है। अब बताइए 9 का, 10 का बी जवाब दिया है। 10 का मैं क्या बताया था, no this company spend a lot of money for, अरे ये गलत है ना, ये गलत है, समझे। ये गलत इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट अगर चाहेगी तो कभी भी इसको बैन करवा सकता है, ठीक है। इस बात का दिमाग, इस बात का ख्याल करना, ठीक है। चलिए अब यहां पे आइए, चलो यहां देखो, अब 12 नंबर देखिए, 11 नंबर तो बहुत इजी था कि दोनों सही है, ठीक है। कोई रेलवे फाटक होना चाहिए, ओवरब्रिज बनना चाहिए, फ्लाईओवर बनना चाहिए, क्योंकि मतलब ये स्टेटमेंट था, ठीक है। आर्गुमेंट था कि एक्सीडेंट होता है, डेथ हो जाता है, इसलिए बनना चाहिए। दूसरा था कि सरकार के पास इतने पैसे नहीं है कि सब जगह बनाए, बिल्कुल सही, ये भी सही बात है कि सरकार के पास अगर पैसा रहती तो हर जगह बना देती भाई, ठीक है। तो 10 का जो है बहुत सही है। 11, ठीक है, 11 का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। 12 पे आओ, should the teenagers be denied access to internet, क्या इंटरनेट तक किशोरों की पहुंच को निषिद्ध किया जाना चाहिए? ये है, देखिए किशोर, किशोर का मतलब क्या होता है, बच्चे लोग, क्या उनको जो है इंटरनेट से दूर रखना चाहिए, ये है स्टेटमेंट। क्या किशोर अवस्था में बच्चे को जो है उनको जो है मतलब क्या बोलूं मैं, उनको जो है इंटरनेट से दूर रहना चाहिए, ऐसा है क्वेश्चन। क्या इंटरनेट तक किशोरों की पहुंच को निषिद्ध किया जाना चाहिए, ये है स्टेटमेंट, ठीक है। अब जो है इसका आर्गुमेंट क्या है ये देखना। Yes, most of the children particularly the teenagers are found including in accessing pornographic content. हाँ अधिकांश बच्चे, हाँ बैन होना चाहिए, ठीक है। अधिकांश बच्चे विशेषकर किशोरी अश्लीलता विषय वस्तु देखते हुए पाए जाते हैं, बिल्कुल इसलिए बैन होना चाहिए क्योंकि उससे जो है उनका मानसिक संतुलन बिगड़ सकता है, कुछ भी हो सकता है। अगर तुम पोर्नोग्राफिक वीडियो देखोगे तो फिर ये दिक्कत है, ठीक है, इसलिए ये सही है। अब सेकेंड की बात करूं मैं, no denying access to the internet would mean denying access to a lot of, no denying access the internet would mean denying access to lot of useful information, instead the access may be controlled. नहीं, इंटरनेट तक पहुंच से वंचित रखने का अर्थ होगा बहुत सी उपयोगी जानकारी से वंचित करना, इसके बजाय पहुंच को नियंत्रण किया जा सकता है, बिल्कुल ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या होगा कि पोर्नोग्राफिक देख रहा है इसलिए जो है बैन होना चाहिए, और उसका सेकंड क्या है कि नहीं, बैन नहीं होना चाहिए क्योंकि वो लोग बहुत सारे इंफॉर्मेशन लेते हैं, नॉलेज लेते हैं इंटरनेट का देख के, और फिर हाँ ऐसा हम कर सकते हैं कि उसको थोड़ा एक्सेस कम कर दें कि तुम ज़्यादा देखो नहीं, तुमको टाइम दिया जाएगा इतना से इतना, बस उसके बाद कुछ नहीं किया कर सकते तुम। तो ये दोनों के दोनों क्या है, सही है, ठीक है, यानी both first and second is right. ये आप समझे कि नहीं समझे बताओ, इस क्वेश्चन को आप लोग समझे कि नहीं समझे बताओ, कमेंट करो।
समझ गए? 11 को दोबारा बता दीजिए सर। ये आप 12 नंबर समझ गए ना? 12 नंबर समझे कि नहीं समझे बताइए। 11 देखो, 11 तो बहुत इजी है। 11 नॉर्मल स्टेटमेंट क्या है, 11 नंबर क्वेश्चन कि कह रहा है कि क्या रेलवे क्रॉसिंग जो होता है वहां पे फ्लाईओवर बनाना चाहिए गवर्नमेंट को, सबवे बनाना चाहिए, और या तो फिर क्लोज करना चाहिए, पैकिंग करना चाहिए अच्छे से कि कोई लोग जो है पार ना कर सके, कोई ट्रेन अगर आ रहा हो तो उनको कटे ना, मौत ना हो, ऐसा है क्वेश्चन स्टेटमेंट, ठीक है। अब आर्गुमेंट इसके पीछे तर्क क्या है इसको देखिए। Yes this will substantially minimise the number of accident resulting into death of large number of people. हाँ, इससे ऐसी दुर्घटनाओं की संख्या में काफी कमी आएगी जिनके परिणाम स्वरूप बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु होती है। तो ये कह रहा है आर्गुमेंट कि हाँ बिल्कुल जो है सबवे बनना चाहिए, बिल्कुल फ्लाईओवर बनना चाहिए, बिल्कुल जो है ओवरब्रिज बनना चाहिए, क्योंकि इससे जो है फिर दुर्घटना में कमी आएगी। तो बिल्कुल दुर्घटना में कमी आएगी, दुर्घटना में कमी आएगी इसलिए तो सरकार जो है बना रही है ना, इसलिए तो बना रही है। तो ये जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। अब सेकेंड क्या है, no the government does not have sufficient fund to construct so many flyover subway. बिल्कुल ये भी सही है। क्यों सही है ये सोचना, क्यों सही है? सही इसलिए है, सही इसलिए है क्योंकि अगर सरकार के पास पूरा फंड रहता, अथाह पैसा रहता, तो सब जगह फ्लाईओवर बन जाता। क्यों भाई अभी भी गांव घर में जो है जहां पे भीड़ इलाका कम रहता है, नॉर्मल फ्लाईओवर रहता है, लोग पार कर जाते हैं, चलो नीचे से गाड़ी ऐसे करके झुका के चले जाते हैं। तो वो इसलिए है ना कि सरकार ध्यान नहीं देती है, सरकार के पास लॉट्स ऑफ इनसफिशिएंट जो है फंड नहीं है। अगर सफिशिएंट फंड रहेगा ना, जैसे अमेरिका, बड़े बड़े कंपनी विदेश जो हैं, इंग्लैंड हो गया, ये सब लोगों के पास पैसा का कमी नहीं है, तो ये सब बहुत अच्छे से सुविधा रखे हुए हैं, रेलवे क्रॉसिंग के पास हो चाहे कुछ भी हो। मगर भारत सरकार के पास तो पैसा नहीं है, भारत सरकार के पास पैसा नहीं है, इसलिए जो है वे सब जगह सबवे या फिर हो गया फ्लाईओवर हो गया, चाहे जो भी है, वो नहीं बना पाते हैं। बात को समझिए, क्योंकि खर्चा लगता है उसमें, इसलिए नहीं बनाते हैं। सरकार के पास पैसा रहता तो यहां पे वही कह रहा है कि no the government does not have sufficient fund to construct so many flyover subway. नहीं, इतने सारे ओवरब्रिज सबवे के लिए निर्माण के लिए सरकार के पास पर्याप्त निधि नहीं है, पर्याप्त धन नहीं है। बिल्कुल करेक्ट है। तो ये जो है दोनों के दोनों सही है और इसका आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। इस क्वेश्चन का 11 का क्या हो जाएगा आंसर का जवाब? 11 का डी कैसे मैं लिख दिया हूं, रुको, 11 का सी होगा, ठीक है।
11 का सी हो जाएगा। समझ गए? तो अच्छे से समझ गए ना इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये जो है हमारा देखिए, बस इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं करवा सकता इस सब में, क्योंकि ये सब छोटी छोटी टॉपिक है और आराम से इसको समझाइए, समझते रहिए और समाप्त करिए, ठीक है। ये जितना नंबर ऑफ क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे उतना आप समझोगे, अदरवाइज जो है ये टफ हो जाएगा। तो चलिए फिर हम लोग मिलते हैं कल एक नए टॉपिक में, और हम रीजनिंग को जल्दी, अब रीजनिंग तो बचा नहीं है ज़्यादा कुछ, 4-5 दिन के अंदर, 6-7 दिन के अंदर रीजनिंग जो है पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो thank you so much, मिलते हैं हम लोग कल। और मजा आया ना सभी को पढ़ने में? दीपिका कुमारी बताना आप कि आपको दीपिका कुमारी हो या ये तो हमें नहीं पता, मैं अंदाजा लगाया क्योंकि दीपिका कुमारी आप जानते होंगे निशानेबाज, ठीक है, तो वो सब चीज़ है। तो चलिए, तो मिलते हैं हम लोग कल और एक इस टॉपिक को जो है आगे बढ़ाएंगे और जो है हम लोग कॉज एंड इफेक्ट पढ़ सकते हैं या फिर और जो है डिसीजन मेकिंग भी पढ़ सकते हैं। तो 2-4 टॉपिक और है उसको हम लोग खत्म करेंगे कल, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं कल। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।